Hello dosto, मेरा नाम है गणेश कुमार, आप देख रहे हैं Ganesh Tips चैनल। इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किसी भी फ़ोन में हम यहाँ पे pattern lock kaise laga सकते हैं, चाहे आपके पास vivo का हो, सैमसंग का हो, ओप्पो का हो, रियलमी का हो, या फिर दोस्तों आपके पास वन प्लस हो, कोई भी ऐसा एंड्रॉयड फ़ोन है तो आप बहुत आसानी से आप pattern lock अपने फ़ोन में लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको सेटिंग का ऑप्शन ढूंढना है। सेटिंग का ऑप्शन आप ऊपर से लेकर नीचे करेंगे तो आपको साइड में सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे अगर आप दूसरे फ़ोन में हैं, ऊपर से अगर आपका नीचे विंडो स्लाइड नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको करना क्या है, नीचे से ऊपर की ओर करेंगे तो दो ही ऐसा मेथड होता है जहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो मेरा ऊपर से नीचे आते हैं, सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल रहा है तो हमें इस पर क्लिक कर देना है। उसका दोस्तों आपको नीचे आना है, नीचे में आपको कहीं पे देखने को मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन, आप यहाँ पे देख पाएंगे। अगर आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन नहीं दिख रहा है तो आपको ऊपर में सर्च बार में जहाँ पे सर्च करने के लिए ऑप्शन आ रहा है इसमें जाएंगे और हमें यहाँ पे सर्च कर देना है पासवर्ड। जैसे आएंगे तो आपको यहाँ पे screen lock भी देखने को मिलेगा, लेकिन आपको जाना है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे। यहाँ पे जाना है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पे, तो हम इसको क्लिक करेंगे। उसके बाद ऐसा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर हम pattern lock लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे जाएंगे, लॉक स्क्रीन पासवर्ड पे क्लिक करेंगे। जो भी आप यहाँ पे पासवर्ड पुराना वाला दे रखे होंगे उस पासवर्ड को यहाँ पे एंटर कर देना है। दोस्तों मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे तीन ऐसे ऑप्शन देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको नीचे में pattern lock भी देखने को मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है, pattern lock जो यहाँ पे देखने को मिल रहा आपको उस पर क्लिक कर देना है और जो पासवर्ड आप यहाँ पे पहले से लगा रखे होंगे उस पासवर्ड को एंटर इसमें कर देना है। दोस्तों अगर आप यहाँ पे पा-, पैटर्न लगा रखे होंगे तो चेंज भी आप इसी तरीके से कर सकते हैं। देख पाएंगे यहाँ पे आ चुका है ड्रॉ न्यू पैटर्न, आपको यहाँ पे देख लेना है। अगर ड्रॉ ओल्ड पैटर्न आ रहा होगा तो इससे पहले आप पैटर्न जो लगाए होंगे वही पैटर्न आपको यहाँ पे दे देना है। तो दोस्तों आपको जिस भी तरीके का पैटर्न लगाना चाहते हैं नीचे में आपको ड्रॉ करना है। जैसे कि मुझे इस लगा दिया हूँ, जो पैटर्न आप यहाँ पे लगाए हैं आप यहाँ पे देख पाएंगे दोबारा बोल रहा है कि पैटर्न ड्रॉ अगेन, यानी दोबारा से हमें सेम पैटर्न डालना है। हम यहाँ पे सेम पैटर्न डाल देते हैं और दोस्तों आप यहाँ पे देख पाएंगे कि मेरा पैटर्न जो है लग चुका है। तो दोस्तों आप इसी तरीके से आप अपना पैटर्न को लगा सकते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जैसे हमने यहाँ पे आया pattern lock मांग रहा है, तो जैसे हम यहाँ पे पैटर्न दे देंगे तो हमारा फ़ोन जो होगा अनलॉक हो जाएगा। तो दोस्तों आप इसी तरीके से किसी भी फ़ोन में pattern lock लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए।